दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डॉक्टर मर्फी की book the power of your subconscious mind के chapter two how your mind works के बारे में बात करेंगे। आपका दिमाग कैसे काम करता है, चेतन और अवचेतन मन कैसे ऑपरेट होते हैं और ये आपस में कैसे इंटरकनेक्टेड हैं। डॉक्टर मर्फी सबकॉन्शियस माइंड के बेसिक प्रिंसिपल की व्याख्या करते हैं। लेखक का दावा है कि सबकॉन्शियस माइंड में अनंत शक्ति और इन्फिनाइट पावर का भंडार है, जिसकी हेल्प से हम जो चाहे वो प्राप्त कर सकते हैं। लेखक ने बहुत सारे एग्जाम्पल के थ्रू हमें ये समझाने की कोशिश की है। Conscious mind as the gatekeeper. Conscious mind एक गेट कीपर की तरह काम करता है। जिस तरह से गेट पर खड़ा कोई गेट कीपर अंदर जाने वाले की चेकिंग करता है और सब ठीक होने के बाद ही उसे अंदर जाने देता है, उसी तरह से हमारा कॉन्शियस माइंड भी आने वाली इंफॉर्मेशन को फिल्टर करता है, इवेलुएट करता है और ये डिसीजन लेता है। ये सिचुएशन को एनालाइज करता है और लॉजिकल डाटा को प्रोसेस करता है। इमेजिन करिए कि आपको न्यू स्मार्टफोन लेना है, तो आपका कॉन्शियस माइंड क्या करेगा? आपका कॉन्शियस माइंड उसके फीचर्स को कंपेयर करता है दूसरे फोन्स के साथ, उसके रिव्यूज को पढ़ता है और प्राइस को कंपेयर करता है और एट लास्ट उस ऑप्शन को चूज करता है जो सबसे बेस्ट हो। डॉक्टर मर्फी एक ऐसे व्यक्ति की स्टोरी को शेयर करते हैं जो बचपन से एक घटना के कारण पानी से डरता था, जबकि उसका कॉन्शियस माइंड ये जानता था कि तैरना उसके लिए सेफ है। उसके अवचेतन में डर बैठा हुआ था। हिप्नोसिस के जरिए डॉक्टर मर्फी ने उसके अवचेतन मन को एक्सेस किया और उसे इस डर से रिलीज होने में उसकी हेल्प की और उसे इस डर से रिलीज करने में उसकी हेल्प की, जिससे यह साबित होता है कि चेतन और अवचेतन मन अलग-अलग बिलीफ सिस्टम रखते हैं। Subconscious mind influence. Subconscious mind receptive और प्रभावशाली होता है। ये कॉन्शियस माइंड द्वारा भेजे गए बिलीफ और सजेशन को एक्सेप्ट कर लेता है, चाहे वो सच हो या फिर झूठ हो। ये हमारी भावनाओं, आदतों और साइकोलॉजिकल एक्टिविटी को प्रभावित करता है। डॉक्टर मर्फी हमें बताते हैं कि कैसे एक मरीज के मन में बचपन से ही अलग-अलग तरह के डर बैठे हुए थे, जो उसके बुरे एक्सपीरियंस की वजह से बने थे, जबकि उसका चेतन मन जानता था कि उसका डर बेकार है, लेकिन अवचेतन मन में बैठे ये विचार उसे डराते थे। उसके सबकॉन्शियस माइंड की थेरेपी करके उसके डर को बाहर निकाल दिया गया। Repetition and affirmation. Positive affirmation की हेल्प से सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग की जा सकती है और उसके बिलीफ सिस्टम को चेंज किया जा सकता है। डॉक्टर मर्फी एक महिला की स्टोरी शेयर करते हुए कहते हैं कि उस महिला ने फाइनेंशियल और इमोशनल चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए पॉजिटिव अफर्मेशन को यूज किया उसने लगातार अपने अवचेतन मन को कहा कि मैं धनवान हूँ, मेरी लाइफ में सारी बातें ठीक चल रही हैं और इस तरह से उसने अपने सबकॉन्शियस माइंड को रीप्रोग्राम कर लिया। रिपीटेशन इमोशनल पैटर्न टाइम के साथ अवचेतन मन में बैठ जाते हैं। अगर आप अक्सर चुनौतियों का सामना डर कर करते हैं तो आपका अवचेतन मन फियर बेस्ड रिएक्शन को ऑटोमेटिकली जनरेट करना स्टार्ट कर देगा। जब भी आपके सामने चुनौतियां आएंगी आप डरना स्टार्ट कर देंगे। विजुअलाइजेशन एंड मेंटल इमेजिनरी। किसी भी डिजायर को विजुअलाइज करने से मेंटल इमेज तैयार कर देते हैं। इसको अवचेतन मन सही समझ लेता है। डॉक्टर मर्फी एक सेल्समैन की कहानी सुनाते हैं जिसमें उसने सेल्स को बढ़ाने के लिए विजुअलाइजेशन टेक्निक को यूज किया। वो विजुअलाइज करता कि वो एक सफल सेल्समैन बन गया है। वो अपने आप को चेक रिसीव करते हुए विजुअलाइज करता था। इस तरह से उसने अपना आत्मविश्वास बढ़ाया और अपनी गोल को पूरा किया। ये दर्शाता है कि अवचेतन मन की प्रोग्रामिंग से सब कुछ अचीव किया जा सकता है। इमोशन एंड द सबकॉन्शियस। हमारे इमोशन हमारे सबकॉन्शियस माइंड पर इम्पैक्ट डालते हैं। डॉक्टर मर्फी बताते हैं कि जब भी एक महिला को किसी ऊंचे स्थान का सामना करना पड़ता था वो बहुत डर जाती थी। उसके इस डीप रूटेड इमोशन को एड्रेस करके पॉजिटिव अफर्मेशन और विजुअलाइजेशन करके उसके फिजिकल सिम्टम्स को ग्रेजुअली कम कर दिया गया और उसके सबकॉन्शियस माइंड को रीप्रोग्राम किया गया। हमारे इमोशन और सबकॉन्शियस के बीच गहरा संबंध है। भावनाएं हमारे अवचेतन मन की प्रोग्रामिंग को प्रभावित करके हमारे बिलीफ, बिहेवियर और एक्सपीरियंस को आकार देने में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। इस तरह से पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इमोशन हमारे सबकॉन्शियस माइंड पर असर डालते हैं। प्यार, खुशी, कृतज्ञता और उत्साह जैसे पॉजिटिव इमोशन रचनात्मक क्षमता को बढ़ाते हैं और पॉजिटिव रिजल्ट देने में अपना योगदान देते हैं। दूसरी ओर डर, गुस्सा, चिंता जैसे नेगेटिव इमोशन अगर हमारे विचारों पर हावी हो जाते हैं तो वो अनडिजायरेबल रिजल्ट देने लग जाते हैं। ऑटो सजेशन और सेल्फ टॉक सकारात्मक परिणामों को आकर्षित करते हैं। ये अपने विचारों को दोहराकर जानबूझ तक अवचेतन मन तक अपनी बात को पहुंचाने का एक जरिया होता है। सेल्फ टॉक में ऑनगोइंग इंटरनल डायलॉग शामिल होते हैं जो हम खुद के साथ करते हैं, जो नेगेटिव या फिर पॉजिटिव हो सकते हैं। ऑटो सजेशन और सेल्फ टॉक सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग में इंपॉर्टेंट टूल होते हैं जो हमारे बिलीफ सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। ये दोनों दिमाग के गार्डन में बीज की तरह होते हैं। जब आप पॉजिटिव अफर्मेशन को दोहराते हैं और क्रिएटिव सेल्फ टॉक में एंगेज होते हैं, तब आप अपने अवचेतन मन में सकारात्मक विचारों और विश्वासों के बीज बो रहे होते हैं। जैसे जब आप कहते हैं I am successful and abundance, तब आप सेल्फ वर्थ के बीज बो रहे हैं और उसी तरह के एक्सपीरियंस और अलाइनमेंट में आना आप शुरू कर देते हैं। डॉक्टर मर्फी एक महिला की स्टोरी शेयर करते हुए कहते हैं कि वो हर दिन खुद से सेल्फ टॉक में कहती थी कि वो यंगर है, वो हर दिन जवान होती जा रही है। रिजल्ट में सबने देखा कि बढ़ती उम्र के बावजूद भी उसने अपना माइंडसेट यूथफुल रखा।
और वो अपनी उम्र से हमेशा छोटी दिखती रही। सेल्फ टॉक की आदत धीरे धीरे सबकॉन्शियस माइंड के बिलीफ सिस्टम का पार्ट बन जाता है, जो किसी भी तरह की डिफिकल्टीज में हमारे कॉन्फिडेंस को बिल्ड करता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम इस बुक के अगले चैप्टर के साथ अपनी अगली वीडियो में फिर से हाजिर होंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमें comment करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।